Asalam O Alikum. I am Sanam Rukhsar, A B therapist and also working as a speech therapist in Global Special School for Child Development. Today topic of discussion is cognitive communication disorder. Cognitive communication disorder uh, वो डिसऑर्डर होता है जो एक पर्सन की एबिलिटी, कम्युनिकेशन की एबिलिटी को अफेक्ट करता है। उसकी जो अंडरस्टैंडिंग होती है, उसकी जो लैंग्वेज प्रोड्यूसिंग होती है, उसको जो है वो इफ़ेक्ट कर रहा होता है। उसकी जो इवन नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होती है, लाइक जेस्चर्स, फेशियल एक्सप्रेशंस, इन तमाम चीज़ों को वो क्या कर रही होती है, इफ़ेक्ट कर रही होती है cognitive communication disorder. ये कोई इसकी काज जो है वो कोई ब्रेन इंजरी हो सकती है, स्ट्रोक हो सकता है, डिमेंशिया या कोई भी डेवलपमेंटल डिसेबिलिटी हो सकती है। Cognitive communication disorder is a significant impact on person's life. इसका जो एक इम्पैक्ट होता है पर्सन की लाइफ पे, यानी वो अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ वो कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे होते, वो सोशल एक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे होते, किसी भी वर्क प्लेस पे हो या उसका कोई स्कूल वर्क हो, वो इवन वहाँ पे भी जो है वो काम नहीं कर पा रहे होते इफ़ेक्टिवली, अपनी वो जो उसकी लाइफ होती है उसको वो फुलफ़िल नहीं कर पा रहे होते। तो cognitive communication disorder जो है वो एक ऐसा डिसऑर्डर है कम्युनिकेशन का, एक ऐसा डिसऑर्डर है जो इम्पेयर्ड cognitive फंक्शंस और बहुत यानी वर्बल और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन दोनों को वो इफ़ेक्ट कर रहा होता है। यानी वर्बली तो वो बोल नहीं पा रहा होता, वो समझ नहीं पा रहा होता, और नॉन वर्बल यानी उसके जो बॉडी पोस्चर होते हैं, वो उसके जो जेस्चर्स होते हैं, उसके फेशियल एक्सप्रेशंस होते हैं, वो उनको भी इफ़ेक्ट करता है। इवन उसकी जो मेमोरी होती है एक पर्सन की, ऑर्गेनाइजेशन यानी प्रॉब्लम सॉल्विंग, और उसकी उनको भी इवन चैलेंजिंग बना देता है। यानी वो कुछ भी बोल रहे हैं या कुछ आ, सुन रहे हैं या आ, कुछ पढ़ रहे हैं या लिख रहे हैं या वो इवन कोई भी सोशलाइजेशन उनकी हो रही है, तो इवन उस चीज़ को भी एक पर्सन की लाइफ को एक वो क्या कर रहे होते हैं, इफ़ेक्ट कर रहे होते हैं, उसके लिए चैलेंजिंग बना रहे होते हैं। Cognitive communication disorder vary in severity from mild difficulty following conversation to severe impairments in all communication skills. Communication difficulties जो हैं वो एक आ, बहुत ज़्यादा हो रही होती हैं एक उस पर्सन में, यानी एवरी डे उसकी जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो उनमें भी पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहा होता। तो treatment approaches for cognitive communication disorder, इसका जो मेन पर्पज़ होता है इसके जो ट्रीटमेंट का, वो ये होता है कि जो इंडिविजुअल एक प्रॉब्लम फेस कर पा रहा होता है, जो इवन वो डेली लाइफ में फेस कर रहा होता है ये cognitive communication disorder, तो इसका जो मेन पर्पज़ होता है वो ये होता है कि उसकी एक पर्सन की जो उसकी एबिलिटी है मेमोरी की, उसकी जो उसको रिस्टोर किया जाए, उसको रिटेन रिटेन किया जाए, उसके cognitive प्रोसेस को, उसकी जो ओवरऑल उसकी जो लाइफ है उसको किस तरह से बेहतर बना बनाया जा सकता है। तो इस तरह जो है कुछ स्ट्रेटजीज़ होती हैं जो उस पर अप्लाई करके यानी उसकी cognitive प्रोसेस को बेहतर बनाया जा सकता है। The role of cognition in communication, के जो कॉग्निशन का रोल होता है कम्युनिकेशन में वो क्या होता है? वो ये है कि कॉग्निशन जो है वो एक स्किल है, यानी इस इससे क्या होता है कि आप अंडरस्टैंड कर रहे होते हो, इंफॉर्मेशन को रिमेंबर करते हो, थॉट्स को ऑर्गेनाइज करते हो और स्पीच को प्लान करते हो। तो जब ये सारी चीज़ें नहीं हो पा रही होती, communication cognitive communication disorder की डिसऑर्डर की वजह से जब ये चीज़ें नहीं हो रही होती, यानी कोई भी वो स्पीच प्लान नहीं कर पा रहा तो उसकी वो अपनी थॉट्स को ऑर्गेनाइज नहीं कर पा रहा, तो ये क्या होता है कि ये एक डिसऑर्डर आ रहा होता है। डिफरेंट इसकी टाइप्स हैं cognitive communication disorder की, यानी मेन जो है इसकी वो दो टाइप्स हैं, एक एक्वायर्ड और दूसरी क्या है developmental. Acquired cognitive communication disorder जो है वो क्या होती है, ब्रेन को डैमेज करती है, ब्रेन को तब डैमेज करती है यानी आफ्टर बर्थ, यानी they can damage the brain after birth, like stroke हो सकता है, कोई ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजरी हो सकती है, ब्रेन ट्यूमर हो सकता है, डिमेंशिया हो सकता है, यानी अल्जाइमर डिजीज़ हो सकती है। तो दूसरी हमारे पास आ जाती है डेवलपमेंटल cognitive communication disorder. तो ये क्या होता है, डेवलपमेंटल cognitive communication disorder जो है वो प्रेजेंट होता है from birth to birth to early childhood. तो इसकी जो एग्जैक्ट काज होती है वो हमें आइडिया नहीं होता कि इसकी एग्जैक्ट कॉज क्या होती है, लेकिन इसका जो मेन पर्पज़ होता है वो ये होता है कि वो थॉट्स और जो डिफरेंट इन्वायरमेंटल फैक्टर की वजह से हो सकता है या जेनेटिकली भी हो सकती है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाती है causes of cognitive communication disorder, कि इसकी कॉजेज़ क्या हो सकती हैं cognitive communication disorder की। इसकी जो मेन कॉजेज़ होती है हमारे पास वो होती है ब्रेन इंजरी, यानी ब्रेन इंजरी में आ जाता है कि different brain from a variety of sources, यानी including stroke, traumatic brain injury, brain tumour या कोई भी इन्फेक्शन हो सकता है। डेवलपमेंटल डिसऑर्डर क्या होता है कि कोई भी cognitive communication disorder जो है वो लाइक autism स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर भी इसमें आ जाता है, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी ये भी एक कॉज हो सकती है cognitive communication disorder की। इसके जेनेटिक फैक्टर्स हो सकते हैं, यानी डाउन सिंड्रोम हो सकता है, फ्रेजिल एक्स सिंड्रोम हो सकता है। ये क्या होते हैं, जेनेटिक डिसऑर्डर्स जो है वो इसको कॉज कर सकते हैं cognitive communication डिफ़िकल्टीज़ को। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है इन्वायरमेंटल फैक्टर्स भी इसकी काज हो सकती है।
Sign and symptoms of cognitive communication deficit, कि इसके कौन से साइन एंड सिम्टम्स हो सकते हैं uh, जो cognitive uh, communication को uh, वो क्या करते हैं, इफ़ेक्ट करते हैं। यानी सबसे पहले हमारे पास आ जाता है डिफ़िकल्टी अंडरस्टैंडिंग और फॉलोइंग डायरेक्शन, यानी उनको क्या हो रहा है कि वो कोई भी चीज़ को, किसी भी चीज़ को वो अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे होते, वो डायरेक्शन को फॉलो नहीं कर पा रहे होते और अपने आप को जो उनके पास इवन उनको कोई इशू हो रहा है तो उसको वो क्लियरली एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे होते, अपने आइडियाज़ और थॉट्स को वो ऑर्गेनाइज नहीं कर पा रहे होते। इवन उनको कोई किसी भी एक ही टॉपिक पे कन्वर्सेशन करना, एक ही टॉपिक पे बात करना और एक ही टॉपिक पे रहना उनको क्या हो रहा है, मुश्किल हो रही होती है। और कोई भी चीज़ याद करना, यानी क्या उन्होंने कहा था या क्या उन्होंने बोला या क्या उन्होंने लिखा, इवन ये चीज़ भी उन्हें याद नहीं होती। नेक्स्ट हमारे पास क्या आ जाता है कि उन आ, उनको जो वो कोई भी जो इवन उनकी जो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स होती हैं, यानी जेस्चर्स, फेशियल एक्सप्रेशन, ये चीज़ें भी इफ़ेक्ट हो रही होती हैं, ये भी साइन एंड सिम्टम्स हैं उसके cognitive communication disorder के। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है कि हम किस तरह बच्चों में इसको आइडेंटिफाई कर पाते हैं cognitive कम्युनिकेशन को, कि किस तरह से हम उसको डायग्नोज करते हैं। तो एक तो हमारे पास आ जाता है डिलेड लैंग्वेज डेवलपमेंट, दूसरा हमारे पास आ जाता है डिफ़िकल्टी अंडरस्टैंडिंग स्पोकन लैंग्वेज, यानी वो जो आप बोल रहे होते हैं उसको ना वो अंडरस्टैंड कर पा रहे होते हैं ना वो बोल रहे होते हैं। उनको इवन स्पीच साउंड्स जो होती हैं उसको प्रोड्यूस करने में भी इश्यू आ रहा होता है, वो अप्रोप्रिएटली जो है वो आ, कोई भी लैंग्वेज है वो बोल नहीं पा रहे होते। इवन ना तो वो आई कांटेक्ट दे रहे होते हैं ना ही वो अटेंशन दे रहे होते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है इसकी ट्रीटमेंट अप्रोचेस। ट्रीटमेंट अप्रोचेस क्या हो सकती हैं हमारे पास cognitive communication disorder की, कि ये इसलिए भी होती है कि एक पर्सन की उसको इंडिविजुअल जो है वो रीगेन कर सके अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को, उनको इन्हेंस करे उनके cognitive फंक्शंस को। तो इसकी क्या होती है मेन कैटेगरीज हैं तीन, restoring function and retaining cognitive process, यानी the persons की uh, जो फंक्शंस हैं, जो स्किल्स हैं उनको रिटेन किया जा सकता है, उनको इम्प्रूव किया जा सकता है। कंपनसेशन स्ट्रेटजीज़, कुछ जो है वो स्ट्रेटजीज़ जो है वो यूज़ करके जो उनकी एक्सटर्नल मेमोरीज़ को, उनकी लाइक नोटबुक्स, कैलेंडर्स, तो डेली रूटीन्स को जो है वो इस तरह की स्ट्रेटजीज बनाई जाती हैं जो जिससे उनकी cognitive फंक्शंस जो है वो इन्हेंस हो रही होती हैं। एक्सटर्नल एड्स, यानी these are the tools और devices that can help individual with cognitive communication disorder to communicate more effectively, यानी कुछ इस तरह की चीज़ें या इस तरह की टूल्स और डिवाइसेस यूज़ किए जाते हैं जिस जिससे एक पर्सन की जो कम्युनिकेशन स्किल होती है उसको वो इम्प्रूव किया जाता है किसी टूल के साथ या डिवाइसेस के साथ। तो ये क्या होती है कि इसकी treatment for cognitive communication disorder जो है वो एक स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट जो है वो भी एक आ, वो एक प्रॉपर उसको क्या करता है कि एक प्लान करता है, ठीक है, उसको उसके साथ उसको जो उसका मेन गोल होता है वो उस पर काम करता है। तो इससे क्या होता है कि वो इस चीज़ को ओवरवेल्म करता है, उसको कॉन्फिडेंट करता है ताकि वो अपनी कम्युनिकेशन स्किल को बेहतर बना सके। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है कि एक पॉजिटिव जो है वो रीइंफोर्समेंट को भी यूज़ करें, यानी जब वो एक छोटी सी भी एफर्ट करता है बच्चा तो उसको आप रीइंफोर्स करें, उसको मोटिवेट करें, इनकरेज करें। कुछ जो है वो स्ट्रेटजीज़ आप घर में भी यूज़ कर सकते हैं जो जिससे क्या होती है आपकी बच्चे की cognitive कम्युनिकेशन जो है वो क्या हो सकती है, इम्प्रूव हो सकती है। लाइक रीड बुक्स टुगेदर, यानी आप बच्चे को साथ बिठाएं, आप उसके साथ बुक पढ़ें और इवन उस बुक को या उस स्टोरी को बच्चे के साथ डिस्कस करें उन और उसकी जो और उसको भी मोटिवेट करें और उसको इनकरेज करें कि जो अपनी उसकी जो थॉट्स हैं, जो फीलिंग्स हैं वो उसको एक्सप्रेस करें, उसके साथ बात करें, ठीक है। उसकी जो डेली रूटीन होती है उस पर बात करें कि जिस चीज़ में उसको इंटरेस्ट है आप उस टॉपिक पे आप बात करें। इससे क्या होगा कि उसकी जो एक तो मेमोरी जो है वो स्ट्रॉन्ग होती जाएगी, दूसरा उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो जो है वो बढ़ती जाएगी। उसके साथ गेम्स खेलें, उसको सोशल एक्टिविटीज़ जो उसकी डेली लिविंग एक्टिविटीज़ हैं उसमें उसकी हेल्प करें। तो ये जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इवन जो इन्वायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं, यानी आप आ, जो उसकी नीड्स होती है उसके अकॉर्डिंग आप जो है वो एक ऐसा माहौल बनाएं, यानी जहाँ पे नॉइसेस कम हो, जहाँ पे जो है वो लिमिटेड लोग हो रूम में, और ताकि वो एक फोकस करके उस चीज़ को सीख सके और कोई भी जो विजुअल डिस्ट्रैक्शंस होती हैं वो ना हो, कोई भी विजुअल एड्स या कुछ भी इस तरह की चीज़ें ना हो। और दूसरा ये कि speak at a slower rate, यानी उसके साथ आहिस्ता से बोलें और उसको टाइम दें, क्योंकि जब वो बोल रहा है आप जब उसको टाइम देंगे तो वो तभी रिस्पॉन्ड, क्योंकि वो स्लोली रिस्पॉन्ड करेगा आपको। उनकी जो इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग इंफॉर्मेशन होती है वो जो है वो टाइम टेकिंग होती है।
तो इस तरह की कुछ स्ट्रेटजीज़ हैं जो आप यूज़ करके घर में भी बच्चे की cognitive कम्युनिकेशंस को इम्प्रूव कर सकते हैं। Thank you so much.